इस रिपोर्ट में आ रही हैं बड़ी खबर के बारे में हम आपको देने वाने हैं जानकारी तरसल नगीना से सांसा चंदरशेकर आजाद जिस ट्रेन से दिल्ली से कानपूर जा रहे थे उसे ट्रेन पर बुलंद शहर में पत्थर फेके गए हैं ये घटना से चंदरशेकर के समर्थक हैरान है एक पत्थर उनकी से दो सीट आगे बैठी यातरी के पास वाले शीशे पर लगा भी और वो चखना चूर हुआ इस घटना पर चंदरशेकर ने हैरानी भी जताई है क्या उन्हें पर हमला करनी की ये साजिश थी? क्या अगा किया गया है? जी हाँ, बुलंत सहर जिले का कमालपूर्श ट्रिशन पार किया जैसे ये ट्रेन में तब ही बाहर से किसी आसमजित तत्तों ने पत्थर बाजी की और उनसे आगे की सीट पर बैठी यातरी के पास चकना चूरुआ जानकारी ये मिले सुभह साथ बजे की ये घटना है और जो पत्थर फेका गया चंदरशेखर का ये कहना है उस पर कि वो उनसे दो सिट आगे बैठी यातरी के पास आकर लगा उन्हें भी लग सकता था, उन्हें चोट भी लग सकती थी नगिना सांसद ने कहा ऐसी घटनाए निंदनी है और किसे भी कीमत पर स्विकार नहीं किया सकती है यातरीों की सुरक्षा पर भी सवाल खड़ा किया गया नहीं से केवल सरकारी समपत्ति को नुकसान हुआ बलकी आत्रियों को नुकसान के बारे में नोंने सवाल खड़े किये इसके अलावा आजाज समाज पार्टी चेफ शंद्रशेखन ने आगे कहा एक रिपोर्ट थी 2022 में ऐसी घटना का आकड़ा 1503 तक पहुँच गया रेलवे को करोड़ रुपे का नुकसान छेलना पड़ा है यह आकड़ा सोचने पर मजबूर करता आखिर इस तरह की घटना बार-बार क्यों हो रही है पत्राओ से ना केवल संपत्ती की शर्टी होती है बलकी आत्रियों के लिए जानलेवा साबित हो सकता है रेलवे देश की अमुल्य संपत्ती और इसका संग्रक्षन देश के हम सभी नागरी को की जिम्यदारी है यह समश नहीं रहे हैं लोग समाज में इस तरह की हरकते ना केवल सुरक्षा की भावना पैदा करता है बलकि देश की छवी को भी नुकसान पहुँचा सकता है और अपिल करते भी कहां परिवार में माता पिता स्कूलों में अध्यापक को द्वारा बच्चों को इस विश्ये पर जागरू करना आवश्यक है नेक्ष्ट नाइन न्यूजन स्रप्तिक रिपोर्ट